ओम शांति। आज 22 अप्रैल 2023 है। हम सब भाग्यवान हैं, पद्मा पदम भाग्यशाली हैं। तो ये पद्मा पदम भाग्यशाली हम कैसे बने, किस विधि द्वारा हम ये श्रेष्ठ भाग्य को प्राप्त कर पाए, आइए इस बात को आज के Slogan के द्वारा जानते हैं। श्रेष्ठ कर्म का ज्ञान ही श्रेष्ठ भाग्य की लकीर खींचने का कलम है। भाग्य विधाता स्वयं भगवान है और भाग्य की लकीर को, भाग्य की रेखाओं को श्रेष्ठ बनाने वाला ब्रह्मा को माना जाता है। इसीलिए बड़े बुजुर्ग अपने बच्चों को, अपने छोटों को समझानी देते समय यही कहा करते कि जब ब्रह्मा ने भाग्य बांटा था तब तुम सब कहाँ थे। तो कहने का भावार्थ यही है कि ब्रह्मा को भी भाग्य बांटने वाला देवता मानते हैं। तो क्या इसका अर्थ ये हुआ कि हम सब का भाग्य स्वयं भगवान ही बनाते हैं, या हम सब का भाग्य जो है वे ब्रह्मा देवता के रूप में हम सबको बांटते हैं? नहीं, हम सब का भाग्य हम खुद ही बनाते हैं। अपने भाग्य का हम स्वयं ही मालिक हैं, हम स्वयं ही अपने भाग्य को रचते हैं। लेकिन परमपिता परमात्मा शिव हमारे श्रेष्ठ भाग्य बनाने का ज्ञान देते हैं। अर्थात यही ज्ञान है कि श्रेष्ठ कर्मों द्वारा हम अपने भाग्य को श्रेष्ठ और ऊंचा पदमा पदम पति भाग्यवान वाला हम बना सकते हैं। श्रेष्ठ कर्म ही श्रेष्ठ भाग्य बनाने का कलम है। इसलिए बाबा कहते हैं कि इस कलम से जितना लंबी लकीर भाग्य की अपना खींचना चाहो वे उतना खींच सकते हैं। इसीलिए बाबा ने हमें श्रेष्ठ कर्म का ज्ञान दिया है। लेकिन कभी-कभी हम श्रेष्ठ कर्म करते करते जब कभी विपरीत परिस्थिति आते हैं तो वो कलम हम खो देते हैं। अर्थात श्रेष्ठ कर्म करते हुए धीरे-धीरे हमारे कर्म साधारण हो जाते हैं और साधारण कर्म से व्यर्थ कर्म की ओर चले जाते हैं। इसीलिए शिव बाबा ने हम सब बच्चों के समक्ष ब्रह्मा बाबा को सैंपल के रूप में रखा।
कि कहा कि बच्चे तुम्हें कुछ करने की आवश्यकता नहीं है, सिर्फ फॉलो ब्रह्मा बाबा करना है, क्योंकि ब्रह्मा बाबा का एक एक कदम, एक एक कर्म श्रेष्ठ रहा, श्रेष्ठ चरित्रवान रहे, इसलिए हमें सिर्फ फॉलो ब्रह्मा बाबा करना है। इसलिए कहा ब्रह्मा भी भाग्य बांटता है। भाग्य बांटने का अर्थ यही है कि एक ब्रह्मा के कर्म को हम सब बच्चों ने देखा और उनके हिसाब से अपने कर्म को भी बनाया। तो ब्रह्मा बाबा को कॉपी करना माना श्रेष्ठ भाग्य की जो कलम है, श्रेष्ठ कर्म, उस कर्म को अपने हाथ में टाइट पकड़ करके रखना। और ब्रह्मा बाबा ने क्या विधि अपनाई? ब्रह्मा बाबा स्वयं श्रेष्ठ धर्म में स्थित होकर के श्रेष्ठ कर्म करते थे। तो हमें भी अपने श्रेष्ठ धर्म में स्थित होना है ताकि मेरा एक एक कर्म श्रेष्ठ हो जाए और उस श्रेष्ठ कर्म से हम अपने भाग्य को भी श्रेष्ठ बना सके। तो आइए हम अपने हाथ में श्रेष्ठ कर्म रूपी जो कलम है उसको टाइट पकड़ करके रखें और अपने भाग्य की रेखाओं को बहुत लंबी और ऊंची खींचे और श्रेष्ठ भाग्यवान, पद्मा पदम भाग्यवान बने। ओम शांति।